कूदे जो पीएससी में होगे बाबा, दिन रात पढ़ना है मचाबो धमाल। काबर ले थसरे टेंशन, अरे काबर ले थसरे टेंशन, जब अफसर बन के तय करबे धमाल।
ये कैसे होगा सर?
नमस्कार, कैसे हैं आप सब। मैं यशवंत सिंह राजपूत Competition Community के इस प्लेटफॉर्म पे आपका स्वागत करता हूं। जैसे कि आप जानते हैं कि cgpsc 2023 को ध्यान में रखते हुए हमारे संस्थान ने टॉप MCQ series start की है, जिसके अंतर्गत छत्तीसगढ़ की श्रृंखला चल रही है, जिसमें आपने अभी तक छत्तीसगढ़ का भूगोल और छत्तीसगढ़ का इतिहास देखा हुआ है। उसी टॉपिक को मैं आगे बढ़ाते हुए आज छत्तीसगढ़ की जनजाति स्टार्ट करता हूं, जिसके महत्वपूर्ण MCQ आपके सामने मैं ला रहा हूं। ठीक है, तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज, हमारा जो श्रृंखला है MCQ पे बेस्ड है, मल्टीपल चॉइस जो क्वेश्चन है उस पे बेस्ड है। ठीक है, तो ध्यान देना, सबसे इंपॉर्टेंट चीज, आज का जो क्लास रहेगा वो छत्तीसगढ़ की जनजाति का एकदम जो नॉर्मल सा इंफॉर्मेशन है, जो सामान्य जानकारी है, उस पर ही बेस्ड रहेगा। आने वाले समय में आज मैं बेहतरीन से बेहतरीन क्वेश्चन आपके समक्ष लाऊंगा, जिससे कंप्लीट छत्तीसगढ़ का जो जनजाति है वो टॉपिक आपके पास पूर्ण हो जाएगा। ठीक है, स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन से। क्वेश्चन पहले लेते हैं, ठीक है, फिर चर्चा को अपन आगे बढ़ाते हैं। ठीक है, जैसे कि आप जानते हैं कि हमारा जो श्रृंखला है, हमारा जो ये सीरीज चल रही है, उसका एकमात्र उद्देश्य है cgpsc 2023 को क्रैक करना। ठीक है, और क्रैक तभी हो सकता है जब आपके पास MCQ का एक्सपीरियंस अच्छे रहे। आप MCQ को चार आपके पास ऑप्शन होंगे, सही ऑप्शन आपको टिक करना है। ठीक है, तो ध्यान देना, सबसे पहले क्वेश्चन लेता हूं, उस क्वेश्चन के साथ साथ मैं आपको स्ट्रेटेजी बताते जाऊंगा। ठीक है, पहला प्रश्न पढ़ते हैं। ठीक है, साथ साथ सबसे इंपॉर्टेंट चीज याद रखना बेटा, MCQ या फिर जो भी वन डे एग्जाम हो, ठीक है, मैं बता ही देता हूं। जैसे जानते हैं आप cgpsc का एग्जाम हो या फिर CG Vyapam का एग्जाम हो, आपके पास अगर वन डे एग्जाम है तो ध्यान देना आपके पास एक प्रश्न के चार ऑप्शन होंगे, इसको ध्यान में देना है। ठीक है, आपके पास चार ऑप्शन होंगे तो सबसे पहला चीज याद रखना, आपका प्राइमरी काम क्या है? प्रश्न को एकदम ध्यानपूर्वक पढ़ना है। प्रश्न लिखा क्या है इसको पढ़ना बहुत जरूरी है। यकीन मानो कुछ बच्चे प्रश्न को गलत पढ़ के सही उत्तर देने का प्रयास करते हैं, इसलिए बाद में उनका उत्तर भी गलत हो जाता है। इस बात को ध्यान देना बहुत जरूरी है, ठीक है। यहां तक तो हमारा प्राइमरी काम है प्रश्न को ध्यान से पढ़ना। अब प्रश्न हमने ध्यान से पढ़ लिया, उसके बाद चारों ऑप्शन को ध्यान से एकाग्रतापूर्वक पढ़ना है, दूसरा काम याद रखना। उसके बाद तीसरा याद रखना, जब बेटा आप OMR sheet पे फिल करते हो कि अगर आपका उत्तर ए है, आपका उत्तर बी है, आपका उत्तर सी है, इस पर भी विशेष ध्यान देना है। कभी कभी क्या होता है, आपने प्रश्न भी पूरा पढ़ा है, आपको उत्तर भी पूरा आता है, लेकिन आप हड़बड़ी से, जिसको अपन छत्तीसगढ़ में क्या बोलते हैं, लकर लकर करके आप अपना प्रश्न का उत्तर गलत कर देते हैं। तो ऐसा काम करने से बचना है बेटा, ठीक है। यहां तक तो ठीक है, स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न लेते हैं। पहला प्रश्न देखिए, यहां पे लिखा है, छत्तीसगढ़ राज्य में जनजातीय अनुसंधान एवं प्रशिक्षण संस्थान कहां स्थित है? याद रखना, ये जो इंस्टीट्यूट है वो जनजातियों के अनुसंधान एवं प्रशिक्षण से संबंधित है। याद रखिएगा, ये जो हमारे पास संस्थान, देखो अपने पास चार ऑप्शन है। पहला बोला है रायपुर में स्थित है क्या, ठीक है। दूसरा हमारे पास बोला गया है कि भिलाई में स्थित है क्या। तीसरा बोला गया है जबलपुर में स्थित है क्या। चौथा बोला गया है निमोरा में स्थित है क्या, ठीक है। अगर किसी बच्चे को पता है तो एक बार कमेंट करके आप उत्तर बता सकते हो कि इसका उत्तर क्या होगा, ठीक है। किसी को पता है तो प्लीज बता सकते हो, ठीक है, कोई बात नहीं। तो ध्यान रखना, सबसे इंपॉर्टेंट चीज याद रखना, ये जो हमारे पास संस्थान है जनजाति अनुसंधान एवं प्रशिक्षण संस्थान, ये बना है 2 सितंबर 2004 को बना है, याद रहेगा। और ध्यान रखना, इसकी स्थापना छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर में किया गया है। कहां पर किया गया है? रायपुर में। लेकिन ध्यान रखना, वर्तमान में ये कहां पर है? तो ध्यान रखना, वर्तमान में ये छत्तीसगढ़ की वर्तमान राजधानी नवा रायपुर अटल नगर में स्थित है। कहां पर स्थित है? नवा रायपुर अटल नगर में जनजाति अनुसंधान एवं प्रशिक्षण संस्थान का मुख्यालय है, जिसकी स्थापना कब हुई है? तो ध्यान देना, 2 सितंबर 2004 को हुई है, याद रहेगा यहां तक। तो देखो, एक बेसिक सी चीज है, आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज प्रश्न पहले पढ़ना है और भी पूरे ध्यानपूर्वक पढ़ना है। प्रश्न के बाद सभी के सभी ऑप्शन पढ़ना है। कभी कभी क्या होता है ना, आपको प्रश्न का उत्तर पता रहता है, कभी कभी बिना ऑप्शन के बिना उत्तर पता रहता है, लेकिन बेटा ध्यान देना, कभी कभी ना ऑप्शन में भी खेला हो जाता है, तो अपने साथ खेला होने नहीं देना है, ठीक है ना, इसको ध्यान देना। क्लियर है? तो मुझे ऐसा लगता है कि ये प्रश्न बहुत बड़ा तो नहीं, लेकिन याद रखना इसको गलत भी नहीं करना है, ठीक है। यहां तक ये हो गया पहला प्रश्न, ठीक है। अब ध्यान देना, इसी के बाद दूसरा प्रश्न की ओर चलते हैं, ठीक है। दूसरा जो हमारे पास प्रश्न है, पहले हमारा प्राइमरी का मैंने बताया था बेटा कि इसको अच्छे से रीड करना है, ठीक है ना।
दूसरा प्रश्न हमारे पास है, छत्तीसगढ़ के अनुसूचित जनजातियों की सूची निम्नलिखित में से किसमें है? याद रहेगा प्रश्न क्या है, छत्तीसगढ़ की जो शेड्यूल ट्राइब है इनका लिस्ट कहां दिया हुआ है, यह प्रश्न है, ठीक है। पहले ऑप्शन पढ़ लेते हैं फिर उत्तर के बारे में सोचते हैं, ठीक है। पहला ऑप्शन है, क्या छत्तीसगढ़ की जनजातियों का जो उल्लेख है, जो लिस्ट है, भारतीय संविधान में है? ठीक है, उत्तर क्या लेंगे उसको देखते हैं। दूसरा, मध्य प्रदेश पुनर्गठन अधिनियम वर्ष 2000 में है, जिसके तहत हमारा राज्य बना है, याद रहेगा। तीसरा, मध्य प्रदेश लोक सेवा अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों और अन्य पिछड़ा वर्गों के लिए आरक्षण अधिनियम 1994 में है। या चौथा, छत्तीसगढ़ लोक सेवा एसटी, एससी एवं ओबीसी के लिए आरक्षण अधिनियम 1994 में है। बराबर यहां तक आपके पास चार ऑप्शन है। प्रश्न बोला गया है कि जो हमारे पास जनजाति है, याद रहेगा, जो हमारे पास छत्तीसगढ़ की जनजाति है, छत्तीसगढ़ में याद रखना लगभग हमारे पास 42 प्रकार की जनजाति है, याद रहेगा। छत्तीसगढ़ में लगभग 42 प्रकार की जनजाति है और ये जो 42 प्रकार की जनजाति है इनका लिस्ट कहां दिया है? प्रश्न आपको पूछा है लिस्ट कहां दिया है, तो ध्यान देना बेटा, इसका जो लिस्ट है ऑप्शन के अनुसार दिया हुआ है मध्य प्रदेश राज्य पुनर्गठन अधिनियम, ठीक है, पुनर्गठन अधिनियम वर्ष 2000 में दिया गया है, ये आपको याद रखना है, बराबर यहां तक, ठीक है। देख लो अच्छे से, ऑप्शन में कहीं है क्या, तो देख लो अच्छे से है कि नहीं। तो ध्यान देना, इसका लिस्ट दिया गया है, ऑप्शन नंबर बी होगा। कहां पर होगा उत्तर, क्या होगा आपके पास, बी होगा, ठीक है। यहां तक दो प्रश्न हो गए। पहला प्रश्न क्या था, प्रश्न भी याद रखना है भाई, जनजाति अनुसंधान एवं प्रशिक्षण संस्थान कहां पे था, आपने बताया नवा रायपुर, अटल नगर, रायपुर। समझ में यहां तक। कब बना था, 2 सितंबर 2004 को बना था, ठीक है। दूसरा हमने लिया कि भाई छत्तीसगढ़ में जो जनजाति है, तो मैंने बताया छत्तीसगढ़ में 42 प्रकार की जनजातियां निवास करती है, याद रहेगा यहां तक। और ध्यान देना इनका उल्लेख कहां पर, इनका लिस्ट कहां पे दिया हुआ है, तो यकीन मानो इनका लिस्ट दिया हुआ है मध्य प्रदेश राज्य पुनर्गठन अधिनियम वर्ष 2000 में दिया गया है, ठीक है। यहां तक कुछ बेसिक बात बता देता हूं आपको। ये तो आपने बोल दिया कि भाई कहां पे इसका उल्लेख किया गया है, याद रहेगा। ध्यान देना बेटा, जितनी भी जनजातियां हैं छत्तीसगढ़ में, जितनी भी जनजातियां हैं, याद रखना इनकी जो परिभाषा है वो भारतीय संविधान का आर्टिकल 366.24 में दिया गया है। आर्टिकल 366 ब्रैकेट में याद रखना अनुच्छेद 366 24 में दिया गया है जनजातियों की परिभाषा, याद रहेगा। और शेड्यूल कास्ट का जो परिभाषा है वो आर्टिकल 366 25 में दिया गया है, ये आपको याद रखना है, बराबर यहां तक क्लियर है। तो ध्यान देना, अभी तक हमने दो प्रश्न देख लिए, प्रश्न को थोड़ा आगे बढ़ाते हैं, ठीक है, इसको ध्यान देना।
देखो बेटा तीसरा प्रश्न लेते हैं, भारतीय संविधान की अनुसूची की धारा सेक्शन नंबर 20 में इस राज्य की कितनी जनजातियां सूचीबद्ध है? देखो इससे पहले ही मैंने एक चीज बताया था, प्रश्न क्या था कि भाई छत्तीसगढ़ की जनजाति कहां पर लिस्टेड है, कि सूची कहां दी गई है? तो मैंने उत्तर बताया था मध्य प्रदेश राज्य पुनर्गठन अधिनियम वर्ष 2000 में। और उससे पहले यह भी बताया था कि छत्तीसगढ़ में लगभग 42 प्रकार की जनजातियां हैं। तो ध्यान देना बेटा, वही जो 42 प्रकार की जनजाति है वो भारतीय संविधान का शेड्यूल नंबर 5 के सेक्शन नंबर 20 में दिया गया है, बराबर यहां तक। तो कितने प्रकार की जनजाति, तो उत्तर क्या लिखोगे 42, 42। ध्यान देना यहां तक। यहां पे बोला गया है कि भारतीय संविधान की अनुसूची की धारा 20 में राज्य की कितनी जनजातीय सूचीबद्ध है? तो देखो 42 ऑप्शन में है, 36 है, 30 है, 24 है। उत्तर क्या होगा 42, तो ऑप्शन नंबर क्या होगा डी होगा, बराबर यहां तक। इसको ध्यान देना, क्लियर है यहां तक, ठीक है। इस बात को याद रखना है आपको कि भाई 42 जनजाति है, लिस्टेड कहां पर है और किस धारा पे है, तो धारा नंबर 20 में, बराबर यहां तक, ठीक है बेटा। अगर कुछ भी डाउट होगा, कुछ भी समस्या होगा तो प्लीज कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। अभी और बेहतरीन क्वेश्चन आपके पास आने वाले हैं, उस पर अपन चर्चा करते हैं, ठीक है। प्रश्न नंबर 4 लेते हैं भाई, क्वेश्चन नंबर अपन क्या लेते हैं, 4 लेते हैं। देखो प्रश्न नंबर 4 में क्या दिया हुआ है, छत्तीसगढ़ में निम्नलिखित में से कहां पर संविधान की 5वीं अनुसूची लागू है? याद रहेगा भारतीय संविधान में अगर देखा जाए टोटल 12 शेड्यूल है, 12 हमारे पास अनुसूची है। और ध्यान देना जो अनुसूची नंबर 5 है, पहले उसमें क्या दिया गया उस पर पहले बात कर लेते हैं, और उसके बाद ये जो 5वीं अनुसूची है छत्तीसगढ़ में कहां कहां पर लागू उस पर अपन बात कर लेते हैं, बराबर यहां तक, ठीक है। देखो भाई बात यहां पे आती है, ठीक है, कि शेड्यूल नंबर 5, अनुसूची नंबर 5, इसकी बात आती है, ठीक है। और एक ही और बता देता हूं मैं, चलो बेटा अनुसूची नंबर 6 भी बता देता हूं, ठीक है। 5 और 6 दोनों की बात करते हैं, ठीक है ना, यहां तक इसको देख लो अच्छे से। तो ध्यान देना सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, देखो भाई शेड्यूल नंबर जो 5 है वो भारत के 10 राज्य में है। ध्यान देना, भारत के 10 ऐसे राज्य जहां पे जनजातियों का बसाहट है उनको अपन शेड्यूल नंबर 5 के अंतर्गत रखे हैं। अब वो राज्य कौन कौन से है तो कैसे याद करोगे? देखो सबसे पहले बेटा छत्तीसगढ़ को याद कर लो, जिसको याद करोगे छत्तीसगढ़ को याद कर लो। छत्तीसगढ़ के ऊपर में एक राज्य आपने देखा है एमपी, और दूसरा राज्य आपने कौन सा देखा है तो ध्यान देना झारखंड, दो राज्य हो गया। फिर छत्तीसगढ़ के ईस्ट में जाओगे आपको एक राज्य मिलेगा, उस राज्य का नाम क्या है, उड़ीसा। छत्तीसगढ़ के साउथ में दो राज्य याद रख लेना, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश।
फिर पश्चिम में आओगे आपको एक राज्य मिलेगा महाराष्ट्र, फिर आपको मिलेगा गुजरात, फिर आपको मिलेगा राजस्थान। कितने हो गए? देखो ये हमारे पास कितना हो गया, 2 2 4 5 6 7 8, और छत्तीसगढ़ हो गया 9। और सबसे ऊपर में एक और राज्य याद रखना, हिमाचल प्रदेश। तो ध्यान रखना बेटा, 10 ये ऐसे राज्य हैं जहां पर शेड्यूल नंबर 5 लागू है। याद रखना शेड्यूल नंबर 5 कितने राज्य में लागू है? 10 राज्यों में। बात करते हैं शेड्यूल नंबर 6, तो ध्यान रखना इसके ये भारत के 4 राज्यों में शेड्यूल नंबर 4 लागू है। इसका यह मतलब है शेड्यूल नंबर 6 के अंतर्गत कितने राज्य आते हैं बेटा? तो क्या बताओगे? 4 राज्य आते हैं। ठीक है, पहला राज्य कौन सा है? तो ध्यान देना, एक हमारे पास होगा असम, असम के नीचे क्या आता है? मेघालय, मेघालय के बाद क्या आएगा? त्रिपुरा, याद रहेगा। और त्रिपुरा के बाद क्या आएगा? तो याद रखना बेटा मिजोरम, MJM। तो ये 4 राज्य ध्यान देना, शेड्यूल 6 के अंतर्गत ये 4 राज्य आते हैं। और शेड्यूल 5 के अंतर्गत कितने राज्य आते हैं? तो ध्यान देना हमारे पास टोटल 10 राज्य आते हैं। इनका नाम आपको याद रखना था, बराबर यहां तक इसको याद रखना। अब देखो प्रश्न की ओर आते हैं, लेकिन प्रश्न में उल्लेख किसका है? छत्तीसगढ़ का उल्लेख है। प्रश्न में किसका उल्लेख है? छत्तीसगढ़ का उल्लेख है कि भाई छत्तीसगढ़ में निम्नलिखित में से कहां पर संविधान की 5वीं अनुसूची लागू है? देखते हैं। ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है घरघोड़ा, जो कहां पर है? रायगढ़ में है। दूसरा लैलूंगा, ये भी कहां पर है? रायगढ़ में है। भान प्रतापपुर, ये कहां पर है? कांकेर में है। और ये धमधा कहां पर है? दुर्ग, दुर्ग बेल्ट में। तो ऑब्वियस सी बात है भाई, एकदम कॉन्फिडेंस तो है ना कि भाई धमधा तो नहीं होगा यार। तो ध्यान देना, एमसीक्यू सॉल्व करने का प्रिंसिपल भी याद रखना बेटा, एलिमिनेशन, एलिमिनेट करना है कि यकीन मानो धमधा तो नहीं होगा, बराबर यहां तक। तो अगर धमधा नहीं है तो क्या ऑप्शन में 1 2 3 है कहीं पे? है, बिल्कुल है। लेकिन घरघोड़ा, घरघोड़ा रायगढ़ वो पूरा करा ट्राइबल बेल्ट है, याद रहेगा। तो ध्यान देना, इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी, बराबर यहां तक। तो देख लो अच्छे से, क्वेश्चन नंबर 4 क्या है कि भाई छत्तीसगढ़, ये दिया गया जो ऑप्शन है में शेड्यूल नंबर 5 कहां पर लागू है, याद रहेगा। तो ध्यान देना, घरघोड़ा में लागू है, लैलूंगा में लागू है, भानु प्रतापपुर में लागू है, बराबर, लेकिन धमधा में लागू नहीं है, ठीक है यहां तक। तो ध्यान देना, आपको जो मैं यहाँ पे एमसीक्यू कर पा रहा हूं, ठीक है, इसके बेसिस पे ना आपको बेटा चीजें घर में अच्छे से रिवाइज करनी है। और आपको यह भी देखना है कि शेड्यूल नंबर 5 के अंदर छत्तीसगढ़ में कितने जिले हैं, कितने पूरे कंप्लीट कितने जिले आते हैं और जिले के कौन कौन से क्षेत्र आते हैं, ये भी आपको अच्छे से कवर करना है, बराबर यहां तक इस बात को ध्यान देना, ठीक है। देखो एमसीक्यू सीरीज चलाने का उद्देश्य यह है आपको एक विजन दिखाना, आपके माइंड को ओपन करना, आपका विजन बढ़ाना, ठीक है। जैसे मैंने बताया यहाँ पे कि भाई शेड्यूल नंबर 5 के अंतर्गत क्या नहीं आता है, तो आपको ना घर में एक रेडी क्या करना है, रेडी ये करना है कि भाई शेड्यूल नंबर 5 के अंतर्गत छत्तीसगढ़ में कितने जिले आते हैं, 100% कितने जिले आते हैं, ठीक है। हो सकता है कुछ जिले के अंतर्गत कुछ 50% क्षेत्र है, हो सकता है किसी जिले का पर्टिकुलर कोई गांव ही आता है, कोई कस्बा ही आता है, तो वो जिले कौन कौन से हैं, ठीक है बेटा, तो यही चीज आप इसी चीज में आपको लग जाना है आने वाले एग्जाम के लिए, बराबर यहां तक। अब ये बहुत बेहतरीन समय चल रहा है, अक्टूबर का, नवंबर का, दिसंबर का, जनवरी का, याद रहेगा आपके पास अभी भी पर्याप्त समय है, आप कोई भी एक बेहतर से बेहतर एग्जाम क्रैक कर सकते हैं, ठीक है, बशर्ते आप अपने आप को समय दीजिए, ठीक है ना। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 4 के बाद अगला अपन आते हैं क्वेश्चन नंबर 5 में आते हैं, प्रश्न क्रमांक 5 में आते हैं, ठीक है। 5 की अगर बात करेंगे तो देखो भाई, छत्तीसगढ़ में घोषित शेड्यूल एरिया के संबंध में, अनुसूचित क्षेत्र के संबंध में कौन कौन से कथन सही हैं, याद रहेगा। देखो अभी मैंने बोला शेड्यूल एरिया, मैंने बोला अभी इससे पहले आपको बोला भी था कि भाई कितने जिले आते हैं ये कवर करके रख लो, उसी से रिलेटेड प्रश्न आपके पास आएंगे, बराबर यहां तक। तो देखो छत्तीसगढ़ में घोषित अनुसूचित क्षेत्र के संबंध में निम्नलिखित में से कौन कौन से सही हैं, बराबर यहां तक, इस बात को ध्यान देना, याद रहेगा। तो देखो भाई, शेड्यूल एरिया के अंदर का सरगुजा जिला संपूर्ण आता है क्या? बिल्कुल सही है। कोरबा जिला संपूर्ण आता है क्या? बिल्कुल सही है। रायगढ़ जिला संपूर्ण आता है क्या? नहीं आता है। जशपुर जिला संपूर्ण आता है क्या? बिल्कुल आता है। याद रहेगा क्या बोला? देखो भाई, जो मैं बता देता हूं आपको, अच्छे से याद रखना है, ठीक है। अगर देखा जाए, ठीक है, अभी सरगुजा संभाग में 6 जिले आते हैं, ठीक है ना, बना एमसीबी नया बना है तो उसको सब एमसीबी को छोड़ो, 5 याद रहेंगे। बस्तर संभाग में 7 जिले, कितने हो गए? 12, याद रहेंगे 12। उसके बाद गरियाबंद, और अगला हमारे पास कौन सा है तो ध्यान देना, कोरबा हो गया, ठीक है, और जीपीएम हो गया। ये जो जिले हैं वो कंप्लीटली शेड्यूल एरिया में आते हैं, ठीक है। उसके बाद कुछ जिलों का कुछ कुछ क्षेत्र किसमें आता है, शेड्यूल एरिया में आता है, लेकिन यहाँ पे बात हुआ संपूर्ण जिला, तो ध्यान रखना बेटा जो रायगढ़ जिला है वो संपूर्ण रूप से शेड्यूल एरिया में नहीं आता है। तो ऑप्शन में क्या दिख रहा है, 1 2 4, ऑप्शन में कहीं भी 1 2 4 दिख रहा है क्या? बिल्कुल दिख रहा है, इसलिए उत्तर क्या होगा आपके पास, डी होगा। क्या होगा बेटा, तो क्या बताओगे, डी। हमेशा जब इस प्रकार के प्रश्न आते हैं, ठीक है, जब कथन वाला प्रश्न आता है, ठीक है, जब आपके पास ऑप्शन बहुत सारे होते हैं, तो उस कंडीशन में आपको एलिमिनेशन तरीके से क्या कर सकते हो, इस प्रश्न का उत्तर दे सकते हो, ठीक है, यहां तक ना। तो ध्यान देना, इस पांचवें नंबर प्रश्न का उत्तर क्या होगा, डी, अर्थात 1 2 4, अर्थात सरगुजा, कोरबा और जो जशपुर जिला है वो पूरी तरह से शेड्यूल जिले के अंतर्गत आते हैं, बराबर यहां तक। इस बात को आपको याद रखना है, ठीक है, यहां तक इतना क्लियर है ना, समझ में आया ना, इसको याद रखिएगा, ठीक है, यहां तक। अब ध्यान देना भाई, एक चीज बता देता हूं, छत्तीसगढ़ के 14 जिले, याद रहेगा, छत्तीसगढ़ के 14 जिले 100% अनुसूचित क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं और 6 जिले आंशिक रूप से शेड्यूल एरिया के अंतर्गत आते हैं। याद रहेगा, 14 जिले शेड्यूल एरिया के अंतर्गत पूरी तरह से आते हैं और जो 6 जिले हैं आंशिक रूप से शेड्यूल जिले के अंतर्गत आते हैं, ये आपको याद रखना है, बराबर यहां तक, ठीक है। अब प्रश्न नंबर 5 के बाद अगला अपन चलते हैं क्वेश्चन नंबर 6 की ओर रुख करते हैं, ठीक है ना। अब देखो भाई, यहां पे प्रश्न नंबर 6 है, जनजातीय विकास प्रशासन में माडा के अंतर्गत क्षेत्र शामिल है। याद रहेगा यहां पे प्रश्न क्या हमारे पास, जनजातीय विकास प्रशासन में माडा के अंतर्गत क्षेत्र शामिल है, बराबर। यहां तक देखो माडा क्या है, याद रहेगा। माडा का मतलब होता है मॉडिफाइड एरिया डेवलपमेंट अथॉरिटी। आया समझ में आया तक? माडा का पूरा नाम क्या होता है? Modified area development authority. याद रहेगा, ध्यान रखना, इसके अंतर्गत छत्तीसगढ़ के 9 क्षेत्र शामिल है। कितने क्षेत्र शामिल है? 9। अब उस 9 क्षेत्र में ना प्रश्न में क्या दिया है, 4 क्षेत्र का उल्लेख दिया है। एक बलौदा बाजार, एक नचनिया, एक कवर्धा, एक हमारे पास गौरेला। याद रहेगा यहां तक? इतना समझ में आया जी? तो ध्यान में इसका उत्तर क्या होगा? ध्यान में इसका उत्तर आपको मिलेगा बलौदा बाजार, नचनिया, कवर्धा। याद रहेगा गौरेला इसमें शामिल नहीं है। इसका उत्तर ध्यान में बेटा आपको मिलेगा सी मिलेगा। क्या मिलेगा? सी। अर्थात ध्यान रखना माडा के अंदर का छत्तीसगढ़ के 9 क्षेत्र शामिल है, लेकिन इन प्रश्न के बेसिस पे अगर देखा जाए, ये जो हमारे पास ऑप्शन है ना, इस ऑप्शन में गौरेला जो है माडा क्षेत्र के अंदर का शामिल नहीं है। बशर्ते ये जो 3 टॉपिक दिए है, 3 हमारे पास ऑप्शन है ना, याद रखना वो क्या किसमें शामिल है बेटा, तो क्या बताओगे? माडा। और माडा का मतलब क्या होता है? मॉडिफाइड एरिया डेवलपमेंट अथॉरिटी, बराबर यहां तक। तो ध्यान देना जो जनजाति प्रशासन है, जनजाति प्रशासन के आधार पर जो शेड्यूल एरिया है ना, उनको उनके विकास करने के लिए 3 अलग अलग भाग में डिवाइड किया गया है, ठीक है। उस पर अपन चर्चा करेंगे आने वाले प्रश्न में, ठीक है। यहां तक इसको याद रखना बेटा, ये प्रश्न नंबर 6 हो गया। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 6 के बाद अगला पर रुख करते हैं क्वेश्चन नंबर 7 पे, ठीक है, यहां तक। तो देखो भाई, जो हमारे पास क्वेश्चन नंबर 7 है, सेंसस 2011 के अनुसार, जनगणना 2011 के अनुसार छत्तीसगढ़ का लगभग कितना क्षेत्र आदिवासी उपयोजना क्षेत्र में, एक सेकंड, छत्तीसगढ़ का कितना क्षेत्र आदिवासी उपयोजना क्षेत्र के अंतर्गत आता है? याद रहेगा। देखो जनगणना 2011 में बोला गया है कि छत्तीसगढ़ राज्य का कितना क्षेत्र आदिवासी उपयोजना क्षेत्र में आता है, बराबर यहां तक। इस बात को आपको याद रखना है। कितना इतना क्लियर हुआ? तो देखो भाई ध्यान देना, देखो इसका एग्जैक्ट उत्तर ना 91,853 किलोमीटर स्क्वायर है। कितना क्या बताओगे? इसका एग्जैक्ट उत्तर क्या है तो क्या बताओगे? 91,853, सॉरी 800 बोलता हूं, 91,253 किलोमीटर स्क्वायर जो है वो किसमें आता है? आदिवासी उपयोजना क्षेत्र में आता है बेटा, ठीक है ना। अब इसके पास कौन है? एकदम पास में कौन है? 88 है कि 98 है? क्योंकि इसके पास में 88, इसलिए इसका उत्तर क्या होगा? 88 है। लेकिन याद रखें इसका एग्जैक्ट उत्तर क्या था, क्या बताओगे? 91,253। कितना है तो क्या बताओगे बेटा? 91,253, बराबर। यहां तक इतना क्लियर है? इसको ध्यान दो। देखो एक छोटा सा चीज बताता हूं, देखो भाई, छत्तीसगढ़ का क्षेत्रफल कितना है, तो ध्यान ये आपको पता होगा 135 192 135192 वर्ग किलोमीटर, स्क्वायर किलोमीटर, ये हमारे पास रहेगा। दूसरा, अब ध्यान छत्तीसगढ़ में अनुसूचित क्षेत्र कितना है, शेड्यूल एरिया कितना है, याद रहेगा छत्तीसगढ़ में शेड्यूल एरिया कितना है, बराबर यहां तक। तो ध्यान ये आपको मिलेगा 81861 किलोमीटर स्क्वायर, ये छत्तीसगढ़ में क्या है, शेड्यूल एरिया का क्षेत्र है, कितना है 81861, बराबर यहां तक। और तीसरा ध्यान छत्तीसगढ़ में आदिवासी उपयोजना क्षेत्र कितना है, जो अभी पूछा गया था, तो ध्यान बेटा ये कितना है 91253, कितना है 91253 किलोमीटर स्क्वायर, बराबर यहां तक, इसको याद कर लो। अब ध्यान देना अच्छे से, एक चीज याद रखिएगा, छत्तीसगढ़ में जो हमारे पास आदिवासी उपयोजना क्षेत्र है ये जो है वो इसका कितना परसेंट है, तो ध्यान देना बेटा आदिवासी उपयोजना क्षेत्र छत्तीसगढ़ के टोटल क्षेत्रफल का 67.25% है। कितना परसेंट है, 67 पॉइंट, याद रखिएगा 25 नहीं बेटा 50% है। कितना परसेंट है, 67.50% है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। यहां तक देख लो अच्छे से, समझ में आया। तो देखो छत्तीसगढ़ का क्षेत्रफल 135 192 है, शेड्यूल एरिया कितना है 81861 है, और उसके अलावा आदिवासी उपयोजना क्षेत्र कितना तक आप बताओगे 91253 किलोमीटर स्क्वायर है, ये आपको याद रखना है, ठीक है यहां तक। और आदिवासी उपयोजना क्षेत्र छत्तीसगढ़ के कुल क्षेत्रफल का कितना परसेंट है, 67.5% है, ये आपको याद करना है, बराबर यहां तक, ठीक है। तो ये जो प्रश्न था वो प्रश्न भी कंप्लीट होता है कि जनगणना 2011 के अनुसार, देखो ऑप्शन में 88,000 है भाई, लेकिन एकदम नजदीक में ना 91, इसलिए उत्तर में क्या लेना है 88,000 लेना है, ठीक है ना, इसको याद रखिएगा, ठीक है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 17 में आते हैं। देखो एकदम सामान्य सा टॉप प्रश्न लिया है मैंने, याद रखना सेम प्रश्न का अध्ययन करना है आपको, सेम प्रश्न को रीड करना है घर में जाके, समझ में आया यहां तक। देखो कैसे, तो प्रश्न है इनमें से कौन सा वेरियर एल्विन जो मानव शास्त्री है, एक सेकंड ना चेंज करते हैं, कलर चेंज करते हैं पेन का, जो हमारे पास वेरियर एल्विन है, ठीक है, का पुस्तक नहीं है बोल रहा है, याद रखना यहां पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज है नहीं है बोल रहा है, ठीक है यहां तक। तो पढ़ते हैं, पहला हमारे पास क्या है, the Muria and their Ghotul, ये है, ठीक है, याद रखना बेटा ये जो बुक है ना the Muria and their Ghotul, मानव शास्त्री वेरियर एल्विन ने लगभग 9 वर्षों तक, 9 साल तक मुरिया आदिवासी पर रिसर्च किया है, उनके साथ रह के उनके साथ उनका रहन सहन को देखा है और उन पर फिर बुक लिखा है। ये जो बुक है वो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में पब्लिश किया गया था, इसको याद रखिएगा, ठीक है, the Muria and their Ghotul. दूसरा बुक है द बैगास, ठीक है, अगला है द अगरियास, ठीक है, ये याद रखना तीनों बुक।
और ध्यान रखना बेटा, जो हमारे पास बिरहोर है ना, बिरहोर को लिखा है मिस्टर SC Roy ने। किसने लिखा है? मिस्टर SC Roy ने क्या किया है? The Birhor लिखा है, बराबर यहां तक। इसलिए इसका ऑप्शन क्या होगा? डी होगा, याद रहेगा। देखो the Muriangar Gotul भी एल्विन ने लिखा है, the Baiga भी लिखा है, the Agaria भी लिखा है, लेकिन the Birhor जो है ये एल्विन ने नहीं लिखा है, बराबर। इसलिए आठवें का उत्तर क्या होगा? डी होगा। क्या होगा? डी, ठीक है। तो ध्यान देना, इसी प्रकार से बहुत सारे हमारे पास जो राइटर हैं, ठीक है ना, उनके बुक अगर चाहो तो आप पढ़ सकते हो। जैसे अगर देखा जाए, ठीक है ना, याद रखिएगा, जैसे SC Roy का the Birhor है, ठीक है। श्यामाचरण दुबे का अगर देखा जाए, श्यामाचरण दुबे, ठीक है, यहां तक द कमार होगा। जॉर्ज ग्रियर्सन का आपने सुना होगा, the Maria gods of Bastar है, दयाशंकर नाग है, ट्राइबल इकोनॉमी, ये सब कुछ महत्वपूर्ण मानव शास्त्री के बुक हैं, उस बुक को प्लीज पढ़िएगा बेटा, याद रहेगा ना। तो ध्यान देना, इस प्रकार के प्रश्न एग्जाम में आ सकते हैं जनजातियों के बुक से रिलेटेड, तो प्लीज नोटिस कीजिएगा इस प्रश्न को, बराबर यहां तक, ठीक है। जनजाति बुक से एक प्रश्न बन सकता है, ठीक है। अब बुक के बाद अगला प्रश्न लेते हैं अपन, ठीक है। बुक के बाद अगला अपन प्रश्न लेते हैं किस पे? जनजातियों की प्रजाति पर, स्पीशीज पे। किस पे आता है? जो जनजातियों की स्पीशीज है उस पे बात करते हैं, याद रहेगा। ध्यान देना, प्रश्न क्या है देखो, छत्तीसगढ़ में जनजातियों की कौन सी प्रजाति सर्वाधिक है, मतलब किस प्रकार जो इनका जो स्पीशीज है उनमें किन स्पीशीज का बसाहट सबसे ज्यादा है, बराबर यहां तक। तो ध्यान देना, ये सबसे पहले है भूमध्य सागरीय, दूसरा है निग्रेटो, तीसरा है प्रोटो ऑस्ट्रेलाइट, चौथा है बी और सी दोनों, बराबर यहां तक याद रहेगा। तो ध्यान देना, छत्तीसगढ़ में जो हमारे पास जनजाति है निग्रेटो भी है और प्रोटो ऑस्ट्रेलाइट भी है, इसका याद रखना उत्तर क्या मिलेगा? डी मिलेगा, दोनों। लेकिन प्राइमरी में सबसे ज्यादा क्या है? निग्रेटो है, सबसे ज्यादा क्या निग्रेटो है, दूसरे नंबर में आता है प्रोटो ऑस्ट्रेलाइट, बराबर यहां तक याद रहेगा। तो ध्यान देना, छत्तीसगढ़ में जनजातियों की कौन सी प्रजाति सर्वाधिक है, तो आपको संयुक्त रूप से इसका उत्तर लेना है निग्रेटो और प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड, बराबर यहां तक। यह है जनजातियों के प्रजाति से संबंधित प्रश्न, ठीक है, इसको याद रखना, ठीक है बेटा। अगला चलते हैं और प्रश्न नंबर क्या लेते हैं अपन, 10वां लेते हैं। अब देखो अगला प्रश्न किससे बेस्ड है? उपजाति पर, याद रहेगा उपजाति, ठीक है ना, इसको अच्छे से याद रखिएगा, उपजाति से रिलेटेड हमारे पास प्रश्न आते हैं एग्जाम में, बराबर यहां तक। देखो कैसे, इनमें से कौन उरांव की उपजाति है, पहचानने के लिए प्रश्न आया है, ठीक है ना।
तो देखो भाई, पहला देखते हैं पाइक। ध्यान देना, पाइक जो है वो कंवर की उपजाति है, अर्थात उरांव की नहीं है। समझ में आया? दूसरा हमारे पास कौन सा है? डोंगरिया, बराबर है। हमारे कौन सा हमारे पास क्या बताओगे? डोंगरिया। ध्यान देना बेटा, जो हमारे पास डोंगरिया है वो कोंद की उपजाति है। किसकी उपजाति है हमारे पास? कोंद। जो कोंद जनजाति है ना, उसकी उपजाति का नाम क्या है? डोंगरिया है। याद रहेगा यहां तक। कोंद का कुटिया है, जामिया है, पेगा। याद रखना, जो कोंद जनजाति है ना, इसकी उपजाति का नाम डोंगरिया है, कुटिया है, पेगा है, ये सब उसकी उपजाति है, बराबर यहां तक। नाहर, नाहर ध्यान रहे बेटा, ये बैगा की उपजाति है। नाहर आता है, राई आता है, बिंझवार आता है, राय मैना आता है, मतलब जितनी भी चीजें हैं वो बैगा की उपजाति है। अर्थात ना तो पाइक है, ना तो डोंगरिया है, ना तो नाहर है, इसलिए इसका उत्तर क्या होगा? डी होगा, इनमें से कोई नहीं। ध्यान देना, याद रखना, आप जब प्रिपरेशन करते हैं तो मैं टॉपिक में चीजें बताते जाऊंगा बेटा, उसको अच्छे से रीड कीजिएगा। जनजातियों की उपजाति से भी प्रश्न बनते हैं एग्जाम में, ठीक है यहां तक। तो ध्यान देना, आपको जितनी भी जनजाति है उनके उपजातियों का, जैसे उरांव, उरांव की जो उपजाति है एक का नाम है कुडास, कुडास है, ठीक है। उरांव की जो उपजाति है उस पर चर्चा करते हैं। एक हमारे पास उसका उपजाति है कुडास, दूसरा हमारे पास है किसान, तीसरा हमारे पास है कुरुक, तीसरा हमारे पास कौन सा है? कुरुक, बराबर यहां तक इसको याद रखिएगा। और हमारे पास है धांगर, क्या है? धांगर। और धांगर के बाद क्या है तो क्या बताओगे? धनका। समझ में आया? ध्यान रहे बेटा, ये जो है पांच, ये उरांव की उपजाति है। इनमें से अगर कुछ दिखेगा तो ऑप्शन में वही होगा, अगर ऑप्शन में नहीं है इसलिए उत्तर हमने क्या लिया? NOTA, none of the above, बराबर यहां तक क्लियर है यहां तक। इसको प्लीज पढ़िएगा। ये हमारे पास क्या है? जनजातियों से रिलेटेड उपजाति से संबंधित प्रश्न हो गया है, ठीक है यहां तक ना। प्रश्न को आगे बढ़ाते हैं, ठीक है। आप कमेंट करके जरूर बताइएगा इसमें कोई डाउट है कि नहीं, अगर कुछ समझ में नहीं आया तो प्लीज भी बता सकते हो। अगला प्रश्न चलते हैं प्राधिकरण की ओर, प्रशासन की ओर चलते हैं। देखो प्रश्न क्या है, इनमें से किस स्थान पर केंद्रीय विशेष पिछड़ी जनजाति विकास प्राधिकरण स्थापित नहीं है? प्रश्न क्या क्लियर है? विशेष पिछड़ी जनजाति विकास प्राधिकरण, लेकिन केंद्रीय। तो ध्यान देना, अगर देखा जाए छत्तीसगढ़ में, ठीक है यहां तक, छत्तीसगढ़ में विशेष पिछड़ी जनजाति विकास प्राधिकरण अगर देखा जाए भारत सरकार का, अर्थात अगर केंद्रीय देखा जाए तो टोटल आपको कितने मिलेंगे? 6 मिलेंगे। याद रहेगा, पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइब, याद रहेगा, विशेष पिछड़ी जनजाति विकास प्राधिकरण।
विकास प्राधिकरण। ध्यान देना इनकी संख्या कितनी है तो क्या बताओगे? 6 है। इनकी संख्या कितनी है तो क्या बताओगे? हमारे पास 6 है, बराबर यहां तक। अब देखो ये कहां कहां पर है, ये जो है वो कहां कहां पर है, ठीक है। एक नारायणपुर में है, कहां पर है? नारायणपुर में। नारायणपुर के बाद कहां पर है? कवर्धा में। कवर्धा के बाद कहां पर है? गरियाबंद में। गरियाबंद के बाद कहां पर है? अंबिकापुर में। अंबिकापुर के बाद कहां पर है? बिलासपुर में। और बिलासपुर के बाद कहां पर है? जसपुर में, ठीक है। यहां तक इसको अच्छे से देखो। नारायणपुर में कौन सा विकास प्राधिकरण? तो ध्यान देना, नारायणपुर में अबूझ माड़िया जनजाति विकास प्राधिकरण है, ठीक है ना। दूसरा कवर्धा में क्या है? बैगा विकास प्राधिकरण है, बैगा जनजाति विकास प्राधिकरण है। गरियाबंद में क्या होगा? गरियाबंद में होगा कमार जनजाति विकास प्राधिकरण है। कहां पर है? गरियाबंद में। इतना क्लियर हुआ। और अंबिकापुर में क्या होगा? तो ध्यान रखना बेटा, पहाड़ी कोरबा। अंबिकापुर में क्या होगा? पहाड़ी कोरबा विकास प्राधिकरण। इतना क्लियर हुआ। इसको प्लीज याद रखिएगा किसके बारे में है, ठीक है। यहां तक। बिलासपुर में दो ठो मिलेगा आपको, बैगा प्लस बिरहोर विकास प्राधिकरण। क्या मिलेगा बिलासपुर में? बैगा प्लस बिरहोर विकास प्राधिकरण। जसपुर में आपको मिलेगा पहाड़ी कोरबा, ठीक है, पहाड़ी कोरबा प्लस बिरहोर विकास प्राधिकरण। ये कहां पर मिलेगा आपको? जसपुर में मिलेगा, बराबर। यहां तक देख लो अच्छे से। तो देख लो, छत्तीसगढ़ में केंद्रीय विशेष पिछड़ी जनजाति विकास प्राधिकरण कितने हैं तो क्या बताओगे? 6 है। नारायणपुर में, कवर्धा में, गरियाबंद में, अंबिकापुर में, बिलासपुर में और जसपुर में, ठीक है। अब आते हैं प्रश्न में। प्रश्न में क्या पूछ रहा है? प्रश्न हमसे क्या पूछ रहा है, क्या डिमांड कर रहा है? तो प्रश्न है कहां स्थित नहीं है? तो नारायणपुर में है, जसपुर में है, बिलासपुर में है, रायपुर में है क्या? नहीं, रायपुर में नहीं है जी, रायपुर में नहीं है। क्लियर है यहां तक? इसलिए उत्तर क्या हो जाएगा? रायपुर डी। समझ में आया यहां तक? प्लीज बताइएगा कमेंट करके बेटा, ठीक है ना। अगला प्रश्न चलते हैं, प्रश्न नंबर 12 में आते हैं, 12 में आते हैं, ठीक है। यहां पे आपको देखो प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सत्य है, मैच कर रहा है, बराबर यहां तक। एक तरफ पर्सनालिटी है और दूसरे तरफ उस पर्सनालिटी का एक प्रकार से जाति पूछ रहा है, वो किस जाति का है। देखो सबसे पहला गुंडाधुर, गुंडाधुर किस जनजाति का है? धुरवा। सही की गलत है? सही है। गहिरा गुरु, गहिरा गुरु कहां से है? याद रखना कंवर जनजाति से है, सही है। वीर नारायण सिंह किस जनजाति के हैं? बिंझवार, सही है। गेंद सिंह किस जनजाति के? अबूझमाड़, ये भी सही है, बराबर यहां तक। इसलिए इसका उत्तर क्या लोगे? तो ध्यान रखना बेटा, इसका उत्तर क्या लोगे? डी लोगे। याद रहेगा जी, समझ में आया? तो ध्यान देना, यहां पे आपको मैच करना था, आपके पास जो ऑप्शन दिया हुआ है क्या वो मैच कर रहा है? तो आपने देखा कि चारों ऑप्शन मैच कर रहा है। एक एक ऑप्शन को डिटेल से पढ़ना है, ठीक है, स्किप नहीं करना है भाई किसी भी पर्टिकुलर टॉपिक को।
समझ में आया यहां तक? तो ध्यान देना, इसका उत्तर आपने क्या लिया, 1 2 3 4, ठीक है। मतलब गुंडाधुर किस जनजाति का है? धुरवा जनजाति का। याद रखना, छत्तीसगढ़ सरकार खेल के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने वाले को गुंडाधुर राज्य अलंकरण पुरस्कार देता है। गहिरा गुरु के नाम से सरगुजा विश्वविद्यालय का नामकरण रखा गया है, बराबर यहां तक। शहीद वीर नारायण सिंह सोना खान विद्रोह से संबंधित है, उनको फांसी कब दी गई थी कमेंट करके बताइए बेटा, ठीक है ना। उसके बाद ठाकुर गेंद सिंह का संबंध किस विद्रोह से है ये भी आप कमेंट करके बताइए, ठीक है। और इनको फांसी कब दी गई, इनको शहीद कहते हैं, लेकिन कौन सा शहीद कहते हैं, किस प्रकार का शहीद कहते हैं ठाकुर गेंद सिंह को, इसको प्लीज आप कमेंट करके बताइए, मैं आपका इंतजार करूंगा, ठीक है। यहां तक इसको याद रखिएगा, क्लियर है। तो क्वेश्चन नंबर 12 के बाद ना अगला अपन आता है क्वेश्चन नंबर 13 की ओर रुख करते हैं, 13 पे आते हैं, ठीक है। यहां तक याद रहेगा। देखो भाई, जनजातियों के विकास के लिए 5 मूल सिद्धांत का प्रतिपादन किया, जिन्हें पंचशील का जनजाति सिद्धांत कहा जाता है। तो ध्यान देना बेटा, पंचशील का सिद्धांत दो तरीके से समझना है। एक पंचशील का सिद्धांत ना भारत और चीन के मध्य शांति समझौता के लिए जाना जाता है, याद रहेगा, जो नेहरू और तत्कालीन चाइनीज जो राष्ट्रपति थे माओ त्से, उनके बीच किया गया था, याद रहेगा पंचशील का सिद्धांत। लेकिन ध्यान ये जो हमारे पास पंचशील का जो सिद्धांत है वो जनजातियों के जीवन से संबंधित था, और याद रखिएगा इसको भारत के तत्कालीन प्रधानमंत्री नेहरू जी ने क्या किया था, रखा था, इसकी घोषणा किया था। और ध्यान रखना इनका संबंध जनजातियों के विकास से है। लेकिन ध्यान रखना जनजातियों का विकास करना है, लेकिन उनकी संस्कृति को, उनके धरोहर को, उनके सामाजिक थॉट्स को, उनके आर्थिक थॉट्स को, उनके राजनीतिक जो भी विचारधारा है उनको बिना डिस्टर्ब किए उनका विकास करना है, बराबर यहां तक। मतलब जनजातियों की संस्कृति को, उनकी सामाजिक व्यवस्था को, उनकी राजनीतिक व्यवस्था को बिना एक प्रभावित होते हुए अगर हम उनका विकास कर पाते हैं, ठीक है ना, तो ये एक प्रकार से जेन्युइन विकास उनके जीवन के लिए होगा। और इस संबंध में नेहरू जी ने क्या किया था बेटा, अपना एक सिद्धांत दिया था। उस सिद्धांत को ही अपन क्या कहते हैं, जनजातियों से संबंधित पंचशील का सिद्धांत कहते हैं। इसमें 5 सिद्धांत होता है, याद रहेगा यहां तक। इसे बोला गया है कि सबसे पहला हमें जनजातियों की संस्कृति का, हमें उनके कल्चर का, उनके धरोहर का सम्मान करना चाहिए। दूसरा, अगर हम कुछ योजना लाते हैं या योजना के माध्यम से, कार्यक्रम के माध्यम से जनजातियों का विकास करना चाहते हैं, तो हमें योजना बनाने से पहले उस योजना बनाने के लिए जनजातियों को भी योजना बनाने की टीम में शामिल करना चाहिए, बराबर यहां तक। तीसरा, अगर हमें जनजातियों के लिए काम करना है तो हमारा जो प्रशासनिक अधिकारी है या कर्मचारी है उनको हम क्या करेंगे, ट्रेनिंग देंगे कि आप उनके भाषा को सीखने का प्रयास करो, उनके साथ तालमेल, सामंजस्य कैसे आप स्थापित कर सकते हो, ठीक है ना। ये तीन चीजें हो गया। चौथा अगर देखा जाए, जनजातियों का कुछ अपने आप में संगठन होता है, जाति का संगठन होता है, हमें क्या करना है, उनको भी सम्मान देना है, बराबर यहां तक। तो इसी प्रकार से नेहरू जी ने कुछ पांच प्रिंसिपल बताया था जिसको जनजातियों के विकास से संबंधित पंचशील का सिद्धांत के नाम से जाना जाता है, ठीक है। यहां तक आने वाले समय में याद रखना, मैं इस पर और चर्चा करूंगा। यकीन मानो आज का जो पहला जो वीडियो है मेरा, ये एक प्रकार का बेसिक है, ठीक है। इसमें जितने भी जनजाति से संबंधित जो टॉपिक है वो कंप्लीट हो जाएगा एमसीक्यू के माध्यम से ही, ठीक है ना। अगला प्रश्न चलते हैं। अगला हमारे पास प्रश्न होगा क्वेश्चन नंबर 14, 14 में आते हैं, ठीक है ना। प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, अबूझ माड़िया गोंड की उपजाति है, सही बात है क्या? बिल्कुल सही बात है। ध्यान देना, छत्तीसगढ़ में 42 प्रकार की जनजाति रहती है, जिसमें से सबसे बड़ी आबादी जनजाति कौन सी है? गोंड है। गोंड की ना छत्तीसगढ़ में 41 उपजाति है। कितनी उपजाति? 41, जिसमें से एक उपजाति कौन सा है? अबूझ माड़िया है, ये आपको याद रखना है, ठीक है ना। दूसरा, घोटुल, याद रखना, गोंड, मुरिया और माड़िया जो आदिवासी है ना, उसका युवा गृह है घोटुल। वहां पर एक देवता है, उस देवता का नाम है तालूर देव। देवता का नाम क्या है? तालूर देव। देवता की पूजा की जाती है, सही है ये ऑप्शन भी क्या है? सही है। उसके बाद जो अबूझ माड़िया है ना, इन लोग एक खेती करते हैं, उस खेती को अपन कहते हैं स्थानांतरित कृषि। और ध्यान रखना, इनके स्थानांतरित कृषि का नाम क्या है तो क्या बताओगे बेटा? पेद्दा। नाम क्या है हमारे पास? पेद्दा, याद रहेगा। अबूझ माड़िया जनजाति कौन सी खेती करती है? पेद्दा खेती करती है, ये आपको याद रखना है, बराबर यहां तक। अगला चलते हैं, अबूझ माड़िया क्षेत्र को मेटाभूमि के नाम से जाना जाता है, याद रहेगा बिल्कुल। अबूझ माड़िया जहां पे रहते हैं उस क्षेत्र को अपन क्या बोलते हैं? मेटाभूमि कहते हैं। इतना क्लियर हुआ यहां तक? तो देखो यहाँ पे चारों ऑप्शन सही है, कहीं भी दिख रहा है 1 2 3 4? बिल्कुल दिख रहा है, इससे उत्तर क्या होगा? डी होगा, बराबर यहां तक। तो देख लो, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो ध्यान पर इसका उत्तर क्या देखा बेटा आपने? डी देखा कि अबूझ माड़िया गोंड की उपजाति है, घोटुल जो युवागिरी है वहां पर तालूर देव पूजा की जाती है, तालूर देव देवता की पूजा की जाती है। अबूझ माड़िया कौन सी खेती करती है? पेद्दा खेती करती है। और वो जहां पर निवास करती है उस निवास क्षेत्र को क्या अपन क्या कहते हैं? मेटाभूमि कहते हैं। ये आपको याद करना है, ठीक है बेटा। आगे याद रखना, आगे एक और प्रश्न लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 15 की ओर रुख करते हैं। याद रहेगा, घोटुल की शब्दावली में कटकुल का अर्थ क्या है? कटकुल, ठीक है। तो ध्यान रखना बेटा, कटकुल का मतलब होता है खटिया। खटिया को जानते, पलंग जानते बेटा, पलंग, खटिया, बराबर यहां तक।
ठीक है जी, खटिया याद रहेगा, इस तरीके से याद रहा हमारे पास खटिया को। क्लियर है यहां तक, देख लो अच्छे से। तो ये था, ठीक है, गोडरू के शब्द में कटकुल का मतलब क्या होता है? खटिया, बराबर कहीं पे है ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है यहां तक। तो देखो अभी तक मैंने आपको 15 प्रश्न दिखाए हैं या बताए हैं, ठीक है। ध्यान देना, ये जो टॉपिक है नॉर्मल जो सामान्य जानकारी है जनजातियों को उससे संबंधित है, ठीक है। आने वाला जो कल का वीडियो रहेगा वो टॉपिक वाइज रहेगा, ठीक है ना। तो ध्यान देना, मैं कल जनजातियों का जो सामान्य जीवन है, सामाजिक जीवन है, जनजातियों का आर्थिक जीवन है, जनजातियों का राजनीतिक जीवन है, जनजातियों का जो धार्मिक जीवन है, इससे रिलेटेड मैं कल प्रश्न लाऊंगा। और उन प्रश्नों के माध्यम से मैंने अभी तक जो 4 टॉपिक का नाम दिया है उन पूरे टॉपिक, चारों टॉपिक को क्या करूंगा, आपको आपके समक्ष क्लियर करूंगा और जो भी डाउट है वो भी क्लियर हो जाएगा, ठीक है यहां तक। तो हमसे बने रहिए और कुछ भी मेरे समझाने में या फिर क्वेश्चन में कुछ भी अगर समस्या है तो प्लीज कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। बाकी आने वाले शनिवार को हम जरूर मिलेंगे और आपका जो भी डाउट है, जो भी समस्या उसका भी समाधान लाइव सेशन में भी किया जाएगा, ठीक है। तब तक के लिए thank you so much.